Hello friends, welcome to study news. Champaner Pavagadh पुरातत्व park अपनी प्राचीन हिंदू वास्तुकला, मंदिरों और अपनी विशिष्ट संरचना मुस्लिम हिंदू वास्तुकला के मेल को दर्शाता है। तो जानेंगे इस विशिष्ट किले के बारे में। So let us start. Chavda वंश के राजा Vanraj Chavda ने Champaner की स्थापना की थी। उनके एक मंत्री का नाम Champaraja था, जो इनके काफ़ी अच्छे मित्र भी थे। इन्हीं के नाम पर इस जगह का नामकरण हुआ था। Chavada वंश Gujarat का काफ़ी प्राचीन और शक्तिशाली राजवंश था। इस वंश का समय 690 से 942 ईस्वी के बीच माना जाता है। Chavada वंश के प्रमुख राजा Vanraj Singh थे, जो कि Gujarat के काफ़ी शक्तिशाली राजा थे। Champaner-Pavagadh पुरातत्व park भारत के Gujarat राज्य के पंचमहल जिले में स्थित है। Champaner-Pavagadh पुरातत्व park एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। इसे इस सूची में 2004 में सम्मिलित किया गया था। इस park में अनेकों स्मारक स्थित हैं, जिनमें से 38 स्मारकों को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के दायरे में लिया गया है। Champaner के ठीक ऊपर pavagadh किले का निर्माण Khichi Chauhan राजपूतों द्वारा करवाया गया था। pavagadh किले को बाद में Mahmud Begada ने कब्जा लिया था। Mahmud Begada ने इसे अपनी राजधानी बनाई और इसका नाम बदलकर महमूदाबाद कर दिया था। शहर के पुनर्निर्माण के लिए Mahmud Begada ने 23 साल तक इसी जगह पर अपना जीवन यापन किया था। ये जगह pavagadh पहाड़ी के आसपास स्थित है। ज्वालामुखी विस्फोट से निकले लावे के कारण पहाड़ी ढलानों के निर्माण से ये पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इन्हीं पहाड़ियों के ऊपर एक काली माता का सुंदर मंदिर है। यहाँ पर 8वीं शताब्दी से 14वीं शताब्दी तक बने अनेक धार्मिक इमारतें, किले, जल संग्रहण की व्यवस्था आदि मौजूद हैं। ये भव्य शहर सुंदर वास्तुकलाओं से बना हुआ है। इन किलों में बने सभी मंदिरों का निर्माण नागर शैलियों से किया गया है। यहाँ बने ऐतिहासिक स्मारकों में किले की एक श्रृंखला है। इन किलों का निर्माण बलुआ पत्थर से किया गया है, जिसमें बुर्ज और खूबसूरत बालकनियाँ बनी हुई हैं। pavagadh की पहाड़ियों पर एक अद्भुत मंदिर स्थित है, जहाँ पर 51 शक्तिपीठों में से एक महाकाली माता का मंदिर स्थित है और यहीं पर 3 तालाब भी है।
pavagadh पुरातत्व park में 11 विभिन्न प्रकार की इमारतें मौजूद हैं, जिनमें कई मस्जिद, मंदिर, अनाज के भंडार, कब्र, कुएँ, दीवारें और बरामदे शामिल हैं। यहाँ पर काफ़ी बड़ा हिस्सा वन से घिरा हुआ है और 94 परसेंट ज़मीन पर वन विभाग का अधिकार है। यहाँ के मोलिया पठार पर बहुत प्रसिद्ध लकुलीस मंदिर स्थित है। मंदिर का निर्माण लकुलीस द्वारा किया गया था, जो कि पशुपति शैव धर्म संबंधित संस्थापक थे। Champaner-Pavagadh में हिंदू और जैन धर्म से संबंधित कई मंदिर निर्मित किए गए हैं, जो कि शानदार वास्तुकला और डिजाइन के अनूठे उदाहरण हैं। Champaner-Pavagadh की खूबसूरत दो मंजिला नगीना मस्जिद दक्षिण में स्थित है। नगीना मस्जिद को गहना मस्जिद के नाम से भी जाना जाता है, जो अपने नाम के अनुसार ही सफ़ेद संगमरमर से बना हुआ अति सुंदर वास्तुकला का उदाहरण है। मस्जिद के निर्माण में जटिल रूप से डिजाइन की गई मीनारें भी हैं, जो इसकी खूबसूरती को और भी सुंदर बनाती हैं। सो ये था Champaner-Pavagadh park के बारे में पूरी जानकारी। मैं आपके लिए और भी ऐसे ऐतिहासिक स्थानों के वीडियो लाती रहूँगी जो हमारे सुंदर वास्तुकला और संरचना को दर्शाते हैं। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.